हमास के पांच बड़े मास्टरमाइंड जो इजराइल को करना चाहते हैं खत्म। एक हाथ, एक पैर और एक आंख भी नहीं, फिर भी इजराइल में मचा रहा है तबाही। इनके साजिश के सामने फेल हुआ दुनिया का सबसे बड़ा खुफिया एजेंसी मोसाद। सात अक्टूबर से शुरू हुई हमास इजराइल की जंग अब जल्द खत्म होते नहीं दिख रही है। इजराइल अब गाजा पट्टी पर लगातार हमला कर रहा है, तो वहीं हमास ने ऑडियो मैसेज जारी कर कहा है कि यदि गाजा पट्टी पर इजराइल रॉकेट दागता है तो इजरायली हॉस्टेज को वह एक एक कर मार देगा। करीब डेढ़ सौ से ज्यादा इजरायली लोगों को हमास ने हॉस्टेज बना रखा है। इस युद्ध में करीब दोनों तरफ से मिलाकर तीन हजार से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। फ़िलिस्तीन और इजराइल के बीच युद्ध का इतिहास बहुत पुराना है। इजराइल साल उन्नीस सौ अड़तालीस में अस्तित्व में आया था। इसके बाद से ही फ़िलिस्तीन इसे खत्म करना चाहता है। फ़िलिस्तीन का कहना है कि ये जमीन हमारी है और हम यहाँ से इजराइल को खत्म कर देंगे। इन हमलों का जिम्मेदार फ़िलिस्तीन का मिलिटेंट ग्रुप हमास है, जिसका कब्जा इन दिनों गाजा पट्टी पर है और वजह यहाँ के पांच बड़े नेता हैं। तो आइए जानते हैं उन्हीं नेताओं के बारे में। इजराइल के पांच बड़े दुश्मन कौन कौन हैं? गाजा पट्टी से इजराइल पर हो रहे हमले का जिम्मेदार हमास है। बताया जा रहा है कि इन हमलों का मास्टरमाइंड पांच नेता हैं, जो गाजा के गॉडफादर कहे जाते हैं। इन नेताओं का एक ही सपना है और वो है कि इजराइल को फ़िलिस्तीन की जमीन से खत्म करना। ये नेता हमास के प्रमुख पदों पर तैनात हैं। आप जानते हैं इन नेताओं की पूरी कुंडली। मोहम्मद देफ पिछले इक्कीस सालों से हमास के मिलिटेंट विंग का प्रमुख है। उसने साल दो हज़ार दो में हमास की कमान संभाली थी। फाइनेंशियल टाइम्स में छपी मोहम्मद देफ के प्रोफाइल के अनुसार देफ का जन्म साल उन्नीस सौ साठ के दशक के दौरान गाजा के खान यूनिस शरणार्थी शिविर में हुआ था। शुरुआत में उसे मोहम्मद दियाब इब्राहिम अल मसरी के रूप में जाना जाता था। इसके जन्म के समय गाजा पर मिस्र का कब्जा था। मोहम्मद देफ ने गाजा के इस्लामिक विश्वविद्यालय से पढ़ाई की है। कॉलेज के दौरान ही देफ ने मुस्लिम ब्रदरहुड का सक्रिय सदस्य बन गया था, जिसका नेतृत्व इस्लामिक विश्वविद्यालय के संस्थापक शेख अहमद यासीन कर रहे थे। शेख अहमद यासीन ने ही हमास की स्थापना उन्नीस सौ सतासी में की थी। साल उन्नीस सौ सतासी में देफ ने इजराइल के खिलाफ होने वाले पहले इंतिफादा में भाग लिया था। इसके बाद इजरायली सेना ने उसे गिरफ्तार किया था। करीब सोलह महीने जेल में रहने के बाद उसे छोड़ दिया गया। जेल से बाहर आने के बाद वह फिर हमास के साथ जुड़ गया। साल उन्नीस सौ छियानवे, दो हज़ार दो और दो हज़ार चौदह में इजराइल पर हुए बड़े हमलों का जिम्मेदार देफ को माना जाता है। इजरायली खुफिया एजेंसी मोसाद इसे मारने की सात बार से अधिक बार कोशिश कर चुकी है, लेकिन हर बार असफल हुई है। इन हमलों में देफ अपना एक पैर, एक हाथ और एक आंख गंवा चुका है। इसके बावजूद इजराइल के लिए वह मुसीबत बना हुआ है।
इजराइल का दुश्मन नंबर दो है इस्माइल हानिया, जो इस समय हमास का प्रमुख है। इसका जन्म मिस्र के कब्जे वाले गाजा पट्टी में अल सती शरणार्थी शिविर में हुआ था। हानिया ने संयुक्त राष्ट्र से संचालित स्कूलों से पढ़ाई की है और उन्नीस सौ नवासी में अरबी साहित्य में डिग्री के साथ इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ gaza से स्नातक की उपाधि प्राप्त की है। वह विश्वविद्यालय की पढ़ाई के दौरान ही हमास से जुड़ गया था। साल उन्नीस सौ पचासी से उन्नीस सौ छियानवे तक वह मुस्लिम ब्रदरहुड का प्रतिनिधित्व करने वाली छात्र परिषद का प्रमुख रहा। फिलहाल इस्माइल हानिया वो शख्स है जो हमास का चेहरा है। हमास की तरफ से इसी के वीडियो जारी होते हैं। इसे वेस्ट बैंक में हमास के शीर्ष नेतृत्व के साथ लाइव टीवी पर इजराइल में हुए हमले को देखते हुए और अपने लड़ाकों की जीत के लिए नमाज पढ़ते हुए देखा गया था। मारवन ईसा इजराइल का दुश्मन नंबर तीन है मारवन ईसा। ईसा हमास के सबसे खतरनाक ग्रुप अल कसाम ब्रिगेड का प्रमुख कमांडर है। अल कसाम ब्रिगेड के बारे में कहा जाता है कि ये लोग इजरायली नागरिकों में बच्चे और औरतों पर भी दया नहीं दिखाते हैं। मारवन ईसा का जन्म साल उन्नीस सौ पैंसठ में हुआ था। अहमद जाबरी की दो हज़ार बारह में एक कथित इजरायली हमले में मारे जाने के बाद मारवन ईसा को उसकी जगह हमास में इसे कमांडर बनाया गया था। इस हमले में भी हमास की अल कसाम ब्रिगेड लड़ाकों का एक नया वीडियो आया है। इजराइल के हेब्रोन इलाके में मारवन ईसा की अल कसाम ब्रिगेड ने इजरायली नागरिकों पर सीधे गोलियां चलाई थी, कई रिहायशी इमारतों को जमींदोज कर दिया और इजराइल के आम शहरियों को किडनैप कर लिया। हसन नसरुल्लाह और इस्माइल कानी इजराइल का दुश्मन नंबर चार और दुश्मन नंबर पांच हैं हसन नसरुल्लाह और इस्माइल कानी। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार ये दोनों इन दिनों गाजा पट्टी में नहीं है, इसके बावजूद भी इनके नामों का इजराइल में खौफ है। नसरुल्लाह हिजबुल्लाह का सुप्रीम नेता है, कानी कुद्स फोर्स का कमांडर है। हिजबुल्लाह का सुप्रीम नेता नसरुल्लाह लेबनान से इजराइल के खिलाफ जंग छेड़े हुए हैं, इसीलिए लेबनान बॉर्डर पर भी इजरायली ड्रोन उड़ रहे हैं। इसीलिए लेबनान पर इजराइल ने बड़ी जवाबी कार्रवाई करने की तैयारी भी कर ली है। हजारों टैंक बॉर्डर पर भेज दिए गए हैं। तो ये थी इजराइल के पांच बड़े दुश्मनों से जुड़ी हमारी रिपोर्ट। आपको कैसी लगी ये रिपोर्ट कमेंट बॉक्स में बताएं। साथ ही इस पूरे मामले पर आप क्या कहना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में लिखें। बाकी देश दुनिया खबरों के लिए बने रहिए jansatta के साथ। धन्यवाद।